आज हम करेले की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। यदि किसी को karela खाना पसंद नहीं है तो ये सब्जी खाने के बाद वो भी करेले को पसंद करने लगेगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। karele ki Sabzi बनाने के लिए यहाँ मैंने 300 ग्राम करेले लिए हैं। करेलों को हमने अच्छे से धोकर सुखा लिया है। अब हम करेले के दोनों साइड के डंठल इस तरह से काट देंगे। जब भी हम काट कर karele ki Sabzi बनाते हैं तो इस तरह के लंबे करेले का इस्तेमाल कीजिए। इसमें जो बीज होते हैं वो एकदम ना के बराबर होते हैं और जब हम भरवा सब्जी बनाते हैं तो छोटे वाले करेले का इस्तेमाल करना चाहिए। तो हम करेलों को इस तरह से गोल गोल काट लेंगे। आप चाहें तो इसे लंबे आकार में भी काट सकते हैं, जैसे भी आपको पसंद हो। इसके छिलके नहीं हटाने हैं। करेलों को हमने काट कर तैयार कर लिया है। अब हम इस पर एक चम्मच भरकर नमक डाल देंगे। नमक अच्छे से डाल दीजिएगा ताकि करेलों का कड़वापन अच्छे से निकल जाएगा। साथ ही इसमें आधा छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है। हाथों से हम इसे बढ़िया से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए हल्दी नमक अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसे ढककर लगभग 30 से 40 मिनट के लिए रखेंगे। ज़्यादा देर के लिए रखेंगे तो कड़वापन बढ़िया से निकल जाएगा। हमें करेलों को रखे हुए 40 मिनट के लगभग हो गए हैं और ये देखिए करेले ने अच्छे से पानी रिलीज़ कर दिया है नमक डालने से। और अब हम दोनों हाथों से बढ़िया से निचोड़ देंगे इसे और इसका सारा पानी निकाल देंगे। ये जो पानी है वो बहुत ही कड़वा है तो इस पानी को तो हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। और ये लीजिए हमने सारे करेले निचोड़ कर तैयार कर लिए हैं। अब हम कढ़ाई में अच्छे से तेल लेंगे। मैंने तेल ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है क्योंकि हम करेलों को fry करेंगे। और जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ये सारे करेले डाल देंगे। करेलों को जब हम तेल में fry करते हैं तो उनका जो बचा हुआ कड़वापन है वो भी अच्छे से निकल जाता है और करेले बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो हम मीडियम आंच पर लगभग 8-9 मिनट के लिए इसे fry करेंगे तो करेले सॉफ्ट भी हो जाएंगे। और ये लीजिए करेलों का कलर चेंज हो चुका है, ये सॉफ्ट हो गए हैं, बढ़िया से fry हो गए हैं। तो अब हम इन्हें एक अलग प्लेट में निकाल देते हैं। तो इनका तेल हटाते हुए एक अलग प्लेट में निकाल लीजिए। करेले fry हो गए हैं। अब हम बचे हुए तेल में प्याज को fry करेंगे। यहाँ मैंने 3 मीडियम साइज के प्याज लिए हैं और प्याज को मैंने ये देखिए बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा हुआ है। प्याज को भी हम लगभग 2 मिनट के लिए fry करेंगे। प्याज बहुत जल्दी fry हो जाता है। इस तरह से fry किए हुए प्याज जब हम सब्जी में डालेंगे तो उनका जो मीठापन है उससे सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। और ये लीजिए प्याज भी हमारे अच्छे से fry हो गए हैं। तो अब हम इन्हें भी बाहर निकाल लेते हैं। प्याज को हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर fry किया है। हम इन्हें भी एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। हम इस सब्जी में दो तरह से प्याज डालेंगे, तो आप चाहें तो इस सब्जी का नाम karela दो प्याजा भी रख सकते हैं।
और ये लीजिए, कढ़ाई में इतना तेल बचा है, लेकिन हमको सब्जी बनाने के लिए इतना तेल नहीं चाहिए, तो हम इसमें से तेल को कम कर देंगे। और अब हम तेल में आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और इसे अच्छे से चटकने दीजिए। साथ ही मैंने एक चम्मच सौंफ ली है। सौंफ डालने से karela बहुत टेस्टी बनेगा, ज़रूर डालिएगा। साथ ही इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने हींग डाल दी है। और अब हमने यहाँ एक मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट कर डाल दिया है। प्याज को हम सॉफ्ट होने तक भूनेंगे, तो मैं इसे कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भून रही हूँ। और ये लीजिए, प्याज हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस अब हम इसमें एक हरी मिर्च को काट कर डालेंगे। इस रेसिपी में मैंने अदरक और लहसुन दोनों का ही इस्तेमाल नहीं किया है और ज़रूरत भी नहीं है। ऐसे ही ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक मिनट के लिए मिर्ची को भी प्याज के साथ भून लेंगे। और अब हमने यहाँ पर एक टमाटर को काट कर लिया है, बारीक काट कर डाल दीजिएगा। साथ ही सारे मसाले डाल दीजिए। हमने यहाँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और लगभग आधा चम्मच नमक लिया है। करेलों को मैरिनेट करते वक्त भी हमने नमक डाला था, तो उसका नमकीन टेस्ट करेलों में होता है, तो ज़्यादा नमक का इस्तेमाल मत कीजिएगा। और अब हम इस मसाले को तब तक भुनेंगे जब तक कि टमाटर बढ़िया से सॉफ्ट ना हो जाए और इनके किनारों से तेल ना निकलने लग जाए। तो मैं इसे कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर भून रही हूँ। फ्रेंड्स, आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी करेले बनकर तैयार होते हैं। और ये लीजिए, हमारा मसाला भी अच्छे से भुन गया है और इनके किनारों से भी तेल निकलने लगा है। तो अब हम इसमें fry किए हुए करेले और प्याज को डाल देते हैं। साथ ही हम इसमें बाकी के कुछ मसाले और डालेंगे। हमने यहाँ तीन चौथाई चम्मच आमचूर का पाउडर लिया है। हमने इसमें टमाटर का भी इस्तेमाल किया था, इसके लिए तीन चौथाई चम्मच ही आमचूर का पाउडर लिया है। लगभग आधा छोटा चम्मच से भी कम मैंने यहाँ गरम मसाला लिया है। और बस अब हम इन सबको बढ़िया से मिक्स कर देंगे। करेले और प्याज पहले ही सॉफ्ट हैं, तो हमें अब इस सब्जी को और बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए और खुले में ही हम इसे पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लेंगे, ताकि करेलों में मसालों का बढ़िया सा टेस्ट चला जाए और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। और ये लीजिए, हमने सब्जी को पाँच से छः मिनट के लिए और पका लिया है और ये हमारी करेले की बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। आप रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।